तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपकी गाड़ी का जो पहिया होता है वो अगर आप खोल देंगे तो उसके अंदर क्या क्या चीज़ होती है, कैसे आपकी गाड़ी के ब्रेक लगते हैं, कैसे आपकी गाड़ी के पार्किंग ब्रेक काम करते हैं, कौन कौन सी चीज़ें का क्या क्या रोल रहता है, कौन कौन सी चीज़ क्या काम करती है आपकी गाड़ी को रोकने में और आपकी गाड़ी को जब चलती है तब कौन सी चीज़ का क्या रोल रहता है। तो बेसिकली गाड़ी के पहिए के अंदर की हर एक चीज़ के बारे में बेसिक बेसिक थोड़ी थोड़ी जानकारी हम आज की वीडियो में जानने वाले हैं। तो स्वागत है आपका मेरे चैनल में जिसका नाम है Engineer Khopdi. तो ये drum टाइप का ब्रेक है। डिस्क टाइप के ब्रेक के बारे में किसी दिन दूसरे दिन बात करेंगे। आज हम ड्रम ब्रेक के बारे में बात करेंगे। ये जनरली गाड़ी में पीछे वाले पहियों में दिए होते हैं। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इस ड्रम को खोल लेना है। ड्रम खोलने का क्या तरीका है वो मैंने पहले अपनी एक वीडियो में बताया हुआ है, तो अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन पे आपको मिल जाएगी। तो ये हमने ड्रम ब्रेक खोल लिया है। तो ड्रम ब्रेक खोलने के बाद में अब आपको इतनी सारी चीज़ें यहाँ पे दिखाई देती है। सबसे पहले मैं आपको मोटा मोटी चीज़ों को बता देता हूँ। आपको सबसे पहले साइड में ये दो जो आप देख रहे हैं ग्रीन कलर के, ये ब्रेक पैड आपको देखने को मिलेंगे। ब्रेक पैड का काम ये होता है कि जब आप अंदर से लीवर दबाते हैं तो ये पैड जो है वो थोड़ा बाहर आ जाते हैं, और बाहर आने पे क्या है, आपका जो ये ब्रेक ड्रम है इस पे ये सट जाते हैं यहाँ पे चारों तरफ। तो जब इसको दबाते हैं तो फ्रिक्शन से आपकी गाड़ी जो है वो रुक जाती है। ये काम होता है आपके ब्रेक पैड का। लेकिन अभी आपने देखा कि ब्रेक पैड दब तो जाते हैं, लेकिन दबने के बाद फिर वापस कैसे आएगी? कोई ऐसी शक्ति चाहिए जो कि उनको वापस लेके आए। तो जो वापस बाहर की साइड में जब ब्रेक पैड जाते हैं तो उनको वापस लेके आने का जो काम है वो ये वाला स्प्रिंग कर रहा है। ये आप देख सकते हैं। इस स्प्रिंग का काम ये है कि जैसे ही यहाँ पे जो फोर्स लगता है वो कम होगा तो ये स्प्रिंग जो है ये अंदर की तरफ इसको खींच लेगा और आपके ब्रेक पैड जो है वो अंदर की साइड में आ जाएंगे। मतलब ब्रेक आपके फिर आपकी गाड़ी घूमने लगेगी। तो ये काम होता है आपके ब्रेक पैड का। अब इसमें यहाँ पे आप एक चीज़ देख रहे होंगे, सिलेंडर। इस सिलेंडर का काम ये होता है कि जैसे ही आप दबाते हैं ब्रेक तो जो ब्रेक फ्लूइड है वो आपकी इस वाली पाइपलाइन से होके ऐसे और आपके इस सिलेंडर में आ रहा है। ये सिलेंडर में जुड़ी हुई है ये पाइपलाइन। तो आपका ब्रेक फ्लूइड जो है, ब्रेक ऑयल आता है इस सिलेंडर में, और यहाँ पे दो पिस्टन होते हैं, एक इधर है ये और एक इधर है रबड़ के अंदर। तो ये दोनों बीच में जब काम करता है तो दोनों को बाहर ऐसे ऐसे दबाता है। तो जब बाहर की ओर दबाएगा तो ये जो सिलेंडर, ये जो पिस्टन बाहर की ओर आएंगे, ये पिस्टन ही इन पैड को जो है वो बाहर की ओर भेजने का काम करेंगे, धकेलने का काम करेंगे। तो इस तरह से ये ब्रेक पैड जो है आपकी वो खुलती है बाहर की साइड में। मैंने आपको दो चीज़ बता दी है कैसे ये ब्रेक पैड बाहर की साइड खुलेगी। अगर आप ब्रेक पैडल दबाएंगे तो यहाँ ब्रेक फ्लूइड आएगा, वो ऐसे बाहर की साइड में दबाएगा। जैसे आप ब्रेक पैडल छोड़ेंगे अंदर प्रेशर कम होगा तो स्प्रिंग इनको खींच लेगा अंदर और अब ब्रेक हट जाएंगे। तो ये दो चीज़ आपको क्लियर हो गई अभी तक। और ये बेसिक जो काम है इस टायर का, टायर के अंदर जो चीज़ लगी होती है, उनका बेसिक चीज़ यही है। अब इसमें यहाँ पे ज़रूरत आती है ये कि जब ये ब्रेक पैड हमारी घिस जाती है, अब ये इतनी मोटी है, फिर इतनी रह जाएगी, फिर इतनी रह जाएगी, तो हमारे ब्रेक कम लगने लगेंगे। तो उस कंडीशन में क्या है, ब्रेक कम लगने लगेंगे तो उसकी सेटिंग आप कैसे कर सकते हैं, उसके लिए दिया हुआ है ये लीवर। ये वाला जो लीवर आप देख रहे हैं, ये वाला इसी की सेटिंग के लिए दिया हुआ है। अब देखिए इसका तरीका क्या है, इसमें आप अगर ये ग्रूव बने हुए हैं, ये अगर इनको आप नीचे की साइड में करेंगे, ऐसे ऐसे घुमाएंगे तो ब्रेक आपके जो है वो टाइट होंगे। मतलब जैसे जैसे घुसेगी आपको ब्रेक टाइट करने हैं, आपके ब्रेक लूज है तो आप इसको नीचे घुमाइए ऐसे CSD से, पेचकस की सहायता से। अगर आपको ब्रेक ढीले करने हैं तो इसको आप ऊपर की साइड में घुमाएंगे ऐसे उल्टा। और उल्टा घुमाने से पहले आपको एक पत्ती यहाँ पे है, वो पत्ती आपको थोड़ा सा दबा के रखनी पड़ेगी। ये वाली जो पत्ती है, ये वाली पत्ती आप देख रहे हैं अंदर, ये वाली पत्ती आपको ऐसे ऊपर उठ जाएगी और फिर आपको ये घुमाना है। जबकि आपको टाइट करने के लिए इस पत्ती को उठाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये ग्रूव ऐसे बने हुए हैं कि ये एक साइड में ही मतलब इसको लॉक करने का काम कर रहे हैं। तो जब आप ढीला करते हैं तो आप ऐसे करके ढीला करेंगे और टाइट आप ऐसे ही कर सकते हैं, नीचे सिर्फ दबा के। तो तीन चीज़ आपको क्लियर हो गई कि ब्रेक कैसे लगते हैं, कैसे छूटते हैं और ब्रेक की आप सेटिंग कैसे कर सकते हैं। देखिए कितना आसान है ब्रेक। लेकिन इसमें एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है कि जब आप ब्रेक टाइट कर रहे हैं तो आपको उतने ही टाइट करने हैं जिससे कि ये वाला जो ब्रेक ड्रम है, जब आप फिट करने जाएंगे तो वो हाथ से आराम से फिट हो जाए। मतलब थोड़ा धक्का वक्का दे के हाथ से, मतलब हथौड़े से आपको ठोक ठोक के फिट ना करना पड़े, वो चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ज़्यादा टाइट कर देंगे तो फिर ये आपको हथौड़े से ऐसे मार मार के फिट करना पड़ेगा तो प्रॉब्लम हो गया। आपको ये उतना ही टाइट करना है जिससे कि ये ब्रेक ड्रम जो है ये आराम से आपका फिट हो जाए हाथ से। अब एक चीज़ इसमें बचती है कि आपके पार्किंग ब्रेक कैसे काम करते हैं। तो ये जो दूसरा आ रहा है वायर, ये देखिए, ये है आपकी गाड़ी के पार्किंग ब्रेक का। यहाँ से ये वायर आ रहा है और ये आके इस वाले लीवर में यहाँ पे जुड़ा हुआ है। और ये वाला लीवर इंटर्न कहाँ जुड़ा हुआ है, आपकी ब्रेक पैड के ऊपर। तो देखिए जब आप इस वायर को खींचते हैं तो खींचने से क्या है, ये इधर से अंदर जाएगा तो इधर से ये बाहर जाएगा, यहाँ से ये अंदर जाएगा तो इधर से बाहर जाएगा, मतलब इस पैड को ये बाहर की ओर धकेलेगा। बाहर की ओर धकेलेगा तो मतलब कि आपकी जो पैड है वो आपके ड्रम में सट जाएगी और आपकी गाड़ी के ब्रेक लग जाएंगे। तो इन दोनों स्प्रिंग का काम होता है कि आपकी डिस्क पैड जो है जो बाहर चली गई थी उनको वापस खींच के अंदर लाया जाए ताकि आपका पहिया आराम से घूम सके। और सिलेंडर का और ब्रेक फ्लूइड का काम होता है कि डिस्क को बाहर करे जिससे कि आपकी गाड़ी के जो ब्रेक है वो आराम से लग सके।
तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में आपने बेसिक बेसिक सी चीज़ें जान ली होगी कि कैसे कैसे क्या क्या चीज़ आपको आपके पहिए के अंदर काम करती है और कैसे ब्रेक छूटते हैं, कैसे लगते हैं, ये सब जानकारी आपको इस वीडियो में मिली होगी। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो जानकारी भरी लगी है, इन्फॉर्मेटिव लगी है, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई भी आपका कमेंट है वो आप कमेंट सेक्शन में आके बता सकते हैं। मेरे साथ आप बने रहे, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.